चलिए आज बनाते हैं phirni, जो दूध और चावल के आटे से बनाया जाता है। ये बेसिकली कश्मीर का dish है, लेकिन मैंने थोड़ा इसको अलग तरह से बनाया है। उसके लिए मैंने चावल भिगो लिया था पहले ही, और भिगो के इसको हाथ से ही अच्छी तरह से मैश करेंगे। चावल को मैश करते हुए तोड़ना है। मैंने पाउडर नहीं बनाया चावल को, इस तरह से हाथ से मसलते हुए छोटा हो जाएगा। ये पहले से भिगो के मैंने एक डेढ़ घंटा पहले रख दिया था चावल को, और दूध को पहले ही चढ़ा दिया। डेढ़ लीटर दूध को मैंने पहले चढ़ा दिया था। देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब चावल को डालेंगे इसमें, जो मैंने हाथ से मैश किया है ना, उस चावल को डाल देंगे और चलाते हुए पकाना है। देखिए आस्ते आस्ते गाढ़ा होना शुरू हो गया है। दूध का हम लोग कुछ भी बनाते हैं उसको रेगुलर चलाते रहते हैं, नहीं तो क्या होता है कि तले में चिपकना शुरू हो जाता है। इसी तरह से phirni के लिए भी चलाते रहेंगे। यहाँ चावल मैंने थोड़ा सा रखा था, उसको डाल दिया जार में, और थोड़ा काजू, दो इलायची और तीन चम्मच milk पाउडर डालेंगे phirni को क्रीमी टेक्सचर देने के लिए, और थोड़ा दूध डाल के इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। Phirni में रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ इलायची ही डाला है और इस तरह से चलाते हुए पकाना है। देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब जो पेस्ट मैंने बनाया है उसका पेस्ट को डाल दूँगी और बस चलाते हुए इसको पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पे। देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है, लगभग ये पक चुका है। अब इसमें डालेंगे चीनी। चीनी डाल के भी बस एक मिनट चला इसको पकाना है और एक मिनट तक इसको चलाएंगे, चलाते हुए पकाएंगे। चीनी डालने के बाद बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। देखिए phirni लगभग बन के तैयार हो चुका है। kheer तो हम लोग बनाते ही रहते हैं, तो मैंने आज सोचा चलो आज दूध और चावल से कुछ अलग बनाते हैं, तो मैंने ये phirni बनाया। देखिए बन के तैयार हो चुका है। अब इसको सर्व कर लेते हैं। इसको मिट्टी के बर्तन में ही सर्व करते हैं, जो जिसको सिकोरा बोला जाता है। और मिट्टी की एक अलग खुशबू, गरम phirni और मिट्टी की खुशबू इतनी अच्छी मतलब आती है। ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता के कतरन से इसको सजाएंगे। उसके बाद इसको फ्रिज में रख देंगे एक डेढ़ घंटे के लिए ठंडा होने के लिए। इसको ठंडा ही सर्व किया जाता है। आप लोग भी बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइए आपका कैसा बना है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.